नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कमेंट्स के बारे में, जो सारे कमेंट्स आप सभी लोग मुझे सेंड करते हैं मेरे वीडियो के नीचे, उन सारे कमेंट्स के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। जब जब मुझे टाइम मिलता है, जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता है, मैं आप सभी के कमेंट्स को रीड करती हूँ, नोट करती हूँ एंड ट्राई करती हूँ कि जल्द से जल्द मैं आपके कमेंट्स का एंड आपकी क्वारी का रिप्लाई कर सकूँ, आपको सॉल्यूशन दे सकूँ। कुछ कमेंट्स ऐसे होते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि मैम आपने हमें रिप्लाई नहीं दिया, आपने हमारे टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाई। ऐसा नहीं है, मैं अकेली हूँ, आप सभी काफ़ी सारे लोग हैं, तो वन बाय वन ही मैं सबका सोल्यूशन बता पाऊँगी। तो आप ऐसा मत सोचिए कि मैंने अगर आपके कमेंट्स का रिप्लाई नहीं किया तो आपके कमेंट्स का एंड आपकी क्वारी का सोल्यूशन मैं नहीं दूंगी, क्योंकि मैं ऑनलाइन टीचिंग करती हूँ तो मैं नहीं चाहती कि जल्दबाजी में कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी लोग तक प्रोवाइड करूँ एंड आप गलत चीज़ें सीख जाएँ। इसीलिए थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि जो आपके कमेंट्स आते हैं मुझे भी इस पर स्टडी करना होता है, उस पर एनालाइज करना होता है, उसके बाद ही वीडियो प्रिपेयर करके मैं आप सभी लोग के लिए अपलोड करती हूँ उस वीडियो को। <clears throat> तो ऐसा मत सोचिए कि मैं गलत इन्फॉर्मेशन जल्दी जल्दी बना के आप लोग को सर्व कर दूँ तो इससे कोई बेनिफिट नहीं होगा, इसीलिए थोड़ा सा मुझे टाइम लगता है उस पर स्टडी करने के लिए। तो आज मैं आपके कमेंट्स को रीड कर दी थी, उसमें से कुछ कमेंट्स मैंने अपने पास स्क्रीनशॉट रखे हुए हैं, उसका रिप्लाई मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो जो कमेंट्स आपने दिए हैं उसका स्क्रीनशॉट मैं स्क्रीन पे अप्लाई कर दूंगी सो that आप देख सकें जिन्होंने कमेंट्स किया है। तो चलिए वन टू वन कमेंट्स का मैं रिप्लाई यहाँ पे करूँगी। मैं ट्राई करूँगी हंड्रेड परसेंट उसका सोल्यूशन बनाने के लिए। अगर उसका सोल्यूशन आपको हंड्रेड परसेंट नहीं मिलता है तो भी आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला जो कमेंट्स है उसको रीड कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो कमेंट्स किया है बाबूलाल वैद जी ने किया है। तो सबसे पहले thanks करना चाहती हूँ आपको कमेंट्स करने के लिए। तो चलिए रीड कर लेते हैं कि इन्होंने कमेंट्स क्या किया है। इन्होंने कमेंट्स किया है, मैम नमस्ते, पार्टी ने रेट ज़्यादा लगा दिया है, उसके लिए डेबिट नोट इशू करें तो उसमें पार्टी के बिल डिटेल कैसे शो करें, इसकी किस बिल के अगेंस्ट हमने डेबिट नोट इशू किया है। तो इनका क्वारी ये है कि जो डेबिट नोट इशू किया जाता है हमें कैसे पता चलेगा कि किस इनवॉइस के अगेंस्ट डेबिट नोट इशू किया है। जब आप डेबिट नोट प्रिपेयर करते हैं, जब भी आप डेबिट नोट टेली प्राइम में बनाते हैं तो सेम टाइम उसी वाउचर में आपको मेथड ऑफ एडजस्टमेंट में शो होता है कि किस बिल के अगेंस्ट आप डेबिट नोट बना रहे हैं। वहाँ पे ऑप्शन आपको आता है invoice number and date mention करने का, तो वो ऑप्शन में आपको invoice number and date fill कर देना होता है किस इनवाइस के अगेंस्ट आप डेबिट नोट इशू कर रहे हैं। इसके लिए मैंने सेपरेटली वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को जाके वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको कैसे सर्च करना है, आपको सर्च करना है debit note video by Suman education hub या फिर रेट डिफरेंसेस debit note video by Suman education hub. इस टाइप से आप वीडियो सर्च करेंगे तो मेरी वीडियो आप लोग को मिल जाएगी एंड उस वीडियो को देख के आपका सोल्यूशन प्रॉपरली आपको मिल जाएगा। ये तो मैंने आपको यहाँ पे थ्योरेटिकली बताया कि इसका सोल्यूशन क्या है। अगर आप प्रैक्टिकली इसका सोल्यूशन चाहते हैं तो आप उस वीडियो को वॉच कीजिए। Definitely I am hundred percent sure कि आपको आपका जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो I hope, उम्मीद करती हूँ कि आपको सबसे पहला जो कमेंट्स मैंने यहाँ पे किया है उनको इस कमेंट्स का रिप्लाई मिल गया होगा। अब चलिए मूव करते हैं सेकंड कमेंट्स की तरफ। एडवेंचर ब्लॉग ने मुझे सेकंड कमेंट्स किया है, तो सबसे पहले मैं आपको thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। इन्होंने कमेंट्स किया है, टीचर मैं ये सवाल को लेकर परेशान हूँ कि टैली प्राइम में लाइसेंस मोड क्या होता है, प्लीज़ इतना बता दो और इसके लिए इसका क्या फ़ायदा होता है। तो ये उनकी क्वेरी है। देखिए, टैली प्राइम में आपको लाइसेंस वर्जन भी होता है एंड एजुकेशन मोड भी होता है। लाइसेंस वर्जन वो होता है जिसके लिए आप पे करते हैं, पे करके आप सॉफ्टवेयर को परचेज़ करते हैं एंड यूज़ करते हैं, उसको हम लाइसेंस वर्जन कहते हैं। जब टैली प्राइम आप वर्क करते हैं, आपके पास सपोज़ कीजिए जेन्युइन आप वर्क कर रहे हैं, आपके पास कुछ पार्टीज़ हैं जिनका आप वर्क कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको लाइसेंस वर्जन यानी कि टैली प्राइम का ओरिजिनल वर्जन परचेस करना होता है कंपनी से। कंपनी के चार्जेस डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, सिंगल यूज़र के लिए डिफरेंट होता है, मल्टीपल यूज़र के लिए डिफरेंट होता है। वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कौन सा यूज़र लेना चाहते हैं, सिंगल या फिर मल्टीपल। उसके लिए कंपनी आपसे चार्ज करती है एंड आपको लाइसेंस वर्जन देती है जिसमें कि आप सॉफ्टवेयर में स्मूथली एंड ईजिली वर्क कर सकते हैं, आप अपने अकाउंटिंग को प्रॉपरली मेंटेन कर सकते हैं। उसमें आपको सारे ऑप्शंस मिलते हैं, आप डेट वाइज एंट्री कर सकते हैं, सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में एंड उसमें आप अपने वर्क को स्मूथली कर सकते हैं। ये होता है लाइसेंस वर्जन जो कि पेड होता है, ये आपको पे परचेज़ करना होता है कंपनी से। अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल मोड के बारे में। तो देखिए, एजुकेशनल मोड टैली प्राइम का आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे क्या होता है, उस वर्जन में आप जो डेट है कोई भी वाउचर फर्स्ट, सेकेंड या फिर थर्टी, इन तीन डेट में ही आप वाउचर्स की एंट्री कर सकते हैं। फर्दर this date आप कोई भी एंट्री नहीं कर सकते। सपोज़ कीजिए आपके कोई वाउचर है, थर्ड तीन तारीख का वाउचर है, चार तारीख का, पाँच तारीख का, आप उसकी एंट्री नहीं कर सकते एजुकेशनल मोड में। एजुकेशनल मोड में सारे ऑप्शंस भी अवेलेबल नहीं होते हैं, एक्टिवेट नहीं होते क्योंकि वो एजुकेशनल मोड होता है। जैसे कि कुछ स्टूडेंट है जो टैली प्राइम वर्क सीखना चाहते हैं, अकाउंट का वर्क सीखना चाहते हैं, एजुकेशनल पर्पज़ से टैली प्राइम का जो डाउनलोड करते हैं एजुकेशनल मोड, तो इसमें ये सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं जो मैंने आपको बताया। एंड जो लाइसेंस वर्जन होता है उसमें आप प्रॉपरली वर्क कर सकते हैं, किसी भी डेट में आप वाउचर कर सकते हैं एंट्री, सारे वर्क आप प्रॉपरली कर सकते हैं, आपको सॉफ्टवेयर को परचेज़ करना हो। तो ये डिफरेंसेस होते हैं, ये फ़ायदे नुकसान होते हैं जो मैंने आपको यहाँ पे बताया। ये थर्ड कमेंट्स की तरफ मूव करते हैं। थर्ड कमेंट्स मुझे किया है आमी भट्ट जी ने। सबसे पहले मैं उन्हें thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये है, चलिए रीड कर लेते हैं।
एक वीडियो जब सीए टैली प्राइम डाटा भेजते हैं, टैली प्राइम का पुराने के साथ नया टैली प्राइम डाटा कैसे चेक कर सकते हैं, प्लीज़ ये मुझे मालूम नहीं है तो आप एक वीडियो ज़रूर बनाइएगा, thank you. तो उनका ये कमेंट से सपोज़ कीजिए जब आप वर्क करते हैं और आप अपने वर्क को अपने सीए को सेंड करते हैं, सीए में कुछ एंट्रीज करते हैं, फाइनलाइजेशन का वर्क करते हैं, टैक्सेशन का वर्क जो होता है, फाइनल वर्क जब सीए सॉफ्टवेयर में करके एंड आपको वो सॉफ्टवेयर मेल करते हैं, डेटा मेल करते हैं, तो जो डेटा वो मेल करते हैं उस डेटा को आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, वो जो डेटा है उसको रीनेम कर दीजिए। तो जो आप टैली प्राइम का डेटा रीनेम करेंगे, रीनेम करने के लिए आपको अल्फ़ाबेटिकल वर्ड यूज़ नहीं करना है। जो आप फाइल रीनेम करेंगे उसके लिए आपको न्यूमेरिकल, जो न्यूमेरिकल होते हैं उस कैरेक्टर में आपको उस फाइल को सेव करना है। सपोज़ कीजिए टैली जो जो सी ए टैली का डाटा भेजते हैं, आपको उस फाइल को सेव करना है। सपोज़ कीजिए वन टू थ्री फोर करके सेव कर लीजिए, वन थाउजेंड टू करके, ऐसे न्यूमेरिकल कैरेक्टर के साथ आपको फाइल को सेव कर लेना है। आपको दो टैली प्राइम ओपन कर लेना है, एक में आपको अपने पुराने डेटा को ओपन कर लेना है, सेकेंड में जो सीए ने भेजा है उस डेटा को आपको ओपन कर लेना है। इस टाइप से आपको पता चल जाएगा कि आपने कौन सी एंट्री, आपके पास क्या बैलेंस शो हो रहा है एंड जो सीए ने भेजा है डेटा उसमें क्या बैलेंस शो हो रहा है। तो डिफरेंसेस आपको पता चल जाएगा, आपको मैच करना होगा, रिकनसाइल करना होगा। अगर आपको जानना है कि जो टैली प्राइम में आपने वर्क किया है एंड सीए ने क्या वर्क किया है, इस टाइप से आप देख सकते हैं। इस टॉपिक पे मैंने एक सेपरेटली वीडियो बनाया है, उस वीडियो को आप वॉच कर सकते हैं। Tally Prime CA data by Suman Education Hub, इस टाइप से आप सर्च करेंगे तो वो वीडियो आपको मिल जाएगी एंड आप उस वीडियो को वॉच करके आपका जो भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट कमेंट है पुलकित सेट्टी जी का। सबसे पहले मैं उन्हें thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं कि उन्होंने क्या कमेंट्स किया है। उन्होंने कमेंट्स किया है, what if the rate differences exceeds fifty thousand, will I have to make e way bill. तो इनका कमेंट्स ये है कि हमें, हम क्या करें अगर जो रेट डिफरेंसेस है मोर देन फिफ्टी थाउजेंड है तो इसके लिए क्या हमें ई वे बिल बनाना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले मैं ये क्लियर कर देती हूँ कि ई वे बिल आपको किस कंडीशन में जनरेट करना है, किस कंडीशन में बनाना है। तो सबसे पहले मैं ये क्लियर कर देती हूँ कि ई वे बिल आपको किस कंडीशन में जनरेट करना होता है, किस कंडीशन में बनाना होता है। ई वे बिल हम जनरेट करते हैं गुड्स की मूवमेंट के लिए, सिर्फ हम गुड्स की मूवमेंट के लिए ई वे बिल को जनरेट करते हैं। ई वे बिल के लिए यहाँ पे लिमिटेशन है, जो अमाउंट है, सपोज़ कीजिए आपके गुड्स का जो वैल्यू है फिफ्टी थाउजेंड या फिर मोर देन फिफ्टी थाउजेंड है, एक्सपेक्ट दिल्ली, दिल्ली के लिए जो लिमिट है ई वे बिल की वो वन लाख रुपीज़ है। दिल्ली में अगर आप कोई भी गुड्स की मूवमेंट करते हैं वन लाख रुपीज़ या फिर more than one lakh rupees, तो वहाँ पे आपको ई वे बिल जनरेट करना होता है।
एक्सपेक्ट दिल्ली किसी भी स्टेट के लिए अगर आप ई वे बिल जनरेट करते हैं, अगर आप कोई भी गुड्स की मूवमेंट करते हैं तो आपकी गुड्स का जो वैल्यू है फिफ्टी थाउजेंड या फिर मोर देन फिफ्टी थाउजेंड है, तो उस केस में आपको ई वे बिल को जनरेट करना होता है। सपोज़ कीजिए आप सेल कर रहे हैं, आप परचेस कर रहे हैं, परचेस रिटर्न कर रहे हैं डेबिट नोट क्रेडिट नोट के थ्रू, या फिर आप डिलीवरी चलान के थ्रू अपने मटेरियल को डिस्पैच कर रहे हैं या फिर गुड्स की मूवमेंट करा रहे हैं, तो उस केस में आपको ई वे बिल जनरेट करना होता है। अगर आप किसी भी टाइप का गुड्स का मूवमेंट कर रहे हैं, गुड्स की वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड या फिर मोर देन फिफ्टी थाउजेंड है, दिल्ली के लिए वन लाख रुपीज़ या फिर more than one lakh rupees है, तो उस कंडीशन में आपको ई वे बिल को जनरेट करना होता है। तो ये कंडीशन होती है ई वे बिल जनरेट करने की। रेट डिफरेंसेस है तो रेट डिफरेंसेस के लिए आपको ई वे बिल को जनरेट नहीं करना होता है। तो ये चीज़ उम्मीद करती हूँ कि जो आपने कमेंट्स किया है आपको कमेंट्स का रिप्लाई मिल गया होगा। अगर किसी भी कमेंट्स का रिप्लाई प्रॉपरली अगर आपको नहीं मिला है तो कोई बात नहीं है, नो इशू, आप मुझे फिर से कमेंट्स कर सकते हैं। डेफिनेटली मैं उसका ट्राई करूँगी, फिर से हंड्रेड परसेंट ट्राई करूँगी उसका सोल्यूशन बताने का। तो इस टाइप से आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। अगर किसी भी टाइप की क्वारी है, किसी भी टाइप का कंफ्यूजन है, डेफिनेटली उसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई देने का मैं अपनी साइड से कोशिश करूँगी। तो इस टाइप से कोई भी क्वारी है आप मुझे कमेंट्स कीजिए, डेफिनेटली मैं ट्राई करूँगी वंस इन अ वीक इस टाइप से वीडियो अपलोड करके। एंड इसका मैं सोच रही हूँ कि इन फ्यूचर मैं ऐसे करूँ कि वीक में एक दिन मैं आपके सभी कमेंट्स को नोट करूँ एंड आपके कमेंट्स को रिप्लाई करूँ, सो that आपको भी प्रॉपरली, क्योंकि जब मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ तो मैं भी आपको प्रॉपरली सॉल्यूशन नहीं मिलता होगा। तो मैंने सोचा कि वीडियो के थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ सो that आप ज़्यादा आपका जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो इस टाइप से आप मुझे कमेंट्स कीजिए, कोई भी क्वायरी है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली इसका सॉल्यूशन एंड उसका रिप्लाई मैं आपको करूँगी वीडियो बना के, जिससे मैंने आज आपको इस वीडियो में किया है। I hope आप सभी लोग को आप सभी लोग का रिप्लाई मिल गया होगा, सोल्यूशन मिल गया होगा। आप मेरी वीडियो को सर्च कर लीजिए, वॉच कर लीजिए। सपोज़ कीजिए अगर कोई भी क्वायरी है, सबसे पहले अगर अकाउंट से रिलेटेड कोई भी क्वायरी है तो आप मेरे वीडियो को सर्च कीजिए। जो भी आपकी क्वायरी है, क्वायरी आप टाइप कीजिए एंड में आपको करना है by Suman education hub. Suppose कीजिए आपकी कोई भी क्वायरी डेबिट नोट से रिलेटेड है, मैं जस्ट एग्जांपल दे रही हूँ, तो आपको मेरी वीडियो सर्च करना है debit note video by Suman education hub. And में जो आपकी क्वायरी है एंड में सिर्फ आपको ऐड करना है बाय Suman Education hub. इस टाइप से आप सर्च करेंगे तो आपको सबसे टॉप पे मेरी वीडियो मिल जाएगी एंड आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। अगर आपको कोई ऐसा वीडियो नहीं मिल रहा है जो भी आपकी क्वायरी का है, आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं ईच एंड एवरी कमेंट्स को रीड करती हूँ एंड नोट करती हूँ। अगर उस टॉपिक पे मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया है तो डेफिनेटली उस टॉपिक पे मैं वीडियो अपलोड कर दूँगी। अगर मैंने वीडियो अपलोड किया है तो मैं आपको कमेंट्स पे रिप्लाई कर दूँगी कि मैंने इस टॉपिक पे वीडियो अपलोड किया है, आप सर्च कर लीजिए। सर्च कैसे करना है मैंने जस्ट आपको बताया, इस टाइप से आप मेरी वीडियो को सर्च कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो छोटा सा काम कर दीजिएगा। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। आप जब मुझे सपोर्ट करेंगे एंड मुझे जब मोटिवेट करेंगे तो मैं भी मोटिवेट होंगी, मैं भी अप्रिशिएट होंगी। तो इस टाइप से मैं कंटिन्यू अकाउंटिंग की वीडियो अपलोड करती रहूँगी। एंड मैं ट्राई करती हूँ कि अकाउंटिंग का जो वीडियो है, अकाउंटिंग का जो नॉलेज है, मैं डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर में आपके साथ शेयर कर सकूँ। मैंने टैली प्राइम में काफ़ी सारे मैक्सिमम टॉपिक्स को मैं कवर कर चुकी हूँ टैली प्राइम के सॉफ्टवेयर में। आप किसी भी अकाउंट से रिलेटेड कोई भी अगर आप टैली प्राइम में वर्क सीखना चाहते हैं, टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में सीखना चाहते हैं, तो टैली प्राइम में मैक्सिमम 90% मैंने अकाउंटिंग की वीडियो अपलोड कर दी है, वहाँ से आप देख सकते हैं। अब मैं डिफरेंट डिफरेंट, जैसे कि अभी आजकल मैं मार्क सॉफ्टवेयर में वीडियो अपलोड कर रही हूँ, सो that अगर आपको कहीं मार्क सॉफ्टवेयर का जॉब मिलता है तो वहाँ पे भी आप वर्क कर सकते हैं प्रॉपरली, क्योंकि छोटे-छोटे जो बिजनेसमैन हैं वो आजकल मार्क सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं। तो अगर कहीं आप जॉब के लिए जाते हैं और अगर आपको टैली प्राइम, टैली का वर्क, टैली प्राइम में वर्क आता है, अकाउंटिंग का वर्क आपको 3-4 सॉफ्टवेयर में आता है, तो ये ईजी होता है किसी भी जॉब को ग्रैब करने के लिए। तो इसीलिए आजकल मैं मार्क सॉफ्टवेयर में वीडियो अपलोड कर रही हूँ, तो आप इस वीडियो को वॉच करके देख सकते हैं। तो इस टाइप से आप मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को लाइक करके, शेयर करके एंड सब्सक्राइब करके। Thank you and keep watching my videos.